उन पर हमला करो, रानी अब भी जिंदा है। उधर पुजारियों ने रानी के लिए अंतिम प्रार्थना करनी शुरू कर दी थी। रानी की एक आंख अंग्रेज सैनिक की कटार से लगी चोट के कारण बंद थी। उन्होंने बहुत मुश्किल से अपनी दूसरी आंख खोली। उन्हें सब कुछ धुंधला दिखाई दे रहा था। उनके मुंह से रुक रुक कर शब्द निकल रहे थे, दामोदर, मैं उसे तुम्हारी देखरेख में छोड़ती हूँ, उसे छावनी ले जाओ, दौड़ो, उसे ले जाओ। बहुत मुश्किल से उन्होंने अपने गले से मोतियों का हार निकालने की कोशिश की, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाईं और बेहोश हो गईं। मंदिर के पुजारी ने उनके गले से हार उतारकर उनके एक अंगरक्षक के हाथ में रख दिया और कहा, ये दामोदर के लिए। रानी की सांसें तेज़ी से चलने लगी थीं। उनकी चोट से खून निकलकर उनके फेफड़ों में घुस रहा था। वे धीरे धीरे डूबने लगी। अचानक जैसे उनमें फिर से जान आ गई हो। वो बोली, अंग्रेज़ों को मेरा शरीर नहीं मिलना चाहिए। ये कहते हुए उनका सिर एक ओर लुढ़क गया। उनकी सांसों में एक और झटका आया और फिर सब कुछ शांत हो गया। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने अपने प्राण त्याग दिए। वहां मौजूद रानी के अंगरक्षकों ने आनन फानन में कुछ लकड़ियां जमा की और उन पर रानी के पार्थिव शरीर को रखकर आग लगा दी। उनके चारों तरफ राइफलों की गोलियों की आवाज़ें बढ़ती चली जा रही थी। मंदिर की दीवार के बाहर अब सैकड़ों ब्रिटिश सैनिक पहुंच चुके थे। मंदिर के अंदर से सिर्फ तीन राइफलें अंग्रेज़ों पर गोलियां चला रही थीं। पहले एक राइफल शांत हुई, फिर दूसरी और फिर तीसरी भी शांत हो गई। जब अंग्रेज़ मंदिर के अंदर घुसे तो वहां से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, सब कुछ शांत था। सबसे पहले रॉड्रिक ब्रिग्स अंदर घुसे। वहां रानी के सैनिकों और पुजारियों के कई दर्जन शव पड़े हुए थे। एक भी आदमी जीवित नहीं बचा था। उन्हें सिर्फ एक लाश की तलाश थी। तभी उनकी नज़र उस चिता पर पड़ी जिसकी लपटें अब धीमी पड़ रही थी। उन्होंने अपने बूट से आग को बुझाने की कोशिश की। तभी उसे मानव शरीर के जले हुए अवशेष दिखाई दिए। रानी की हड्डियां करीब करीब राख बन चुकी थीं। इस लड़ाई में लड़ रहे कैप्टन क्लेमेंट वॉकर हेनीज ने बाद में रानी के अंतिम क्षणों का वर्णन करते हुए लिखा, हमारा विरोध खत्म हो चुका था। सिर्फ कुछ सैनिकों से घिरी और हथियारों से लैस एक महिला सैनिकों में जान फूंकने की कोशिश कर रही थी। बार बार वो इशारों और तेज़ आवाज़ से हार रहे सैनिकों का मनोबल बढ़ाने का प्रयास कर रही थी, लेकिन उसका कुछ खास असर नहीं पड़ रहा था। कुछ ही मिनटों में हमने उस महिला पर भी काबू पा लिया। हमारे एक सैनिक की कटार की तेज़ वार से उनके सिर पर चोट लगी और सब कुछ खत्म हो गया। बाद में पता चला कि वो महिला कोई और नहीं बल्कि खुद झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी। रानी के बेटे।